आदाब दोस्तों, मैं हूं यम्मे वाजिद, आप देख रहे हैं पैगाम टीवी। aaj ki baat में आज हम बात करेंगे फलों के बादशाह आम की। दोस्तों, यूं तो आपने कई तरह के आम खाए होंगे, जिनमें हिमायत, लंगड़ा, जहांगीर या फिर बेनिशान। दोस्तों, ये आम तो हिंदुस्तानियों की दस्तरस में है, लेकिन क्या आपने कभी सुना है कि एक आम की शक्ल नई है जिसका नाम है मियाज़की, जो हिंदुस्तानी रुपयों में 2,70,000 रुपये किलो दस्तयाब है। अब इस आम की खुसूसियात क्या हैं और इस आम की मांग क्यों बढ़ रही है, ये आम कहाँ कहाँ आपको दस्तयाब होता है और किस देश में इसे उगाया जाता है, क्या इसकी फ़सल अब हिंदुस्तान में की जाने लगी है, ये जानने के लिए देखिए हमारे नुमाइंदे जासिम जाबरी की ये रिपोर्ट। मौसम गर्मा के आगाज़ के साथ ही तमाम अफराद को मुनफरिद ज़ायक़े और निराली खुशबू वाले अज़ीज़ तरीन फल आम का शिद्दत से इंतज़ार होता है। अवाम इस फल को खाने के लिए बेचैन नज़र आते हैं। अब हमें यह भी पता है कि हमारे देखने वालों का भी ये मरगूब फल होगा। ताहम हम आपको ये नहीं कहेंगे कि आप इसे काट कर या फिर चूस कर खाएं। हम तो यही कहेंगे कि आपकी जैसी मर्ज़ी वैसे इसे शौक़ फरमाइएगा। ये आम ही है जिसे देश का कौमी फल होने का एज़ाज़ हासिल है। आम तिब्बी लिहाज से भी बड़ा मुफीद फल है। दुनिया भर में हर साल तकरीबन 5 करोड़ टन से ज़ायद आम की पैदावार होती है। इस रसीले फल की 50% पैदावार हमारे देश हिंदुस्तान में होती है। इसके बाद चीन, थाईलैंड, इंडोनेशिया, बांग्लादेश और पाकिस्तान का नंबर आता है। अब इस फल की अशकाल भी वक्त के साथ साथ बदलने लगी हैं और बदल गई हैं। ग्राफ्टिंग के ज़रिए मुख्तलिफ़ आम वजूद में लाए गए, लेकिन जारिया साल आम का सीज़न कब शुरू हुआ और इतनी जल्दी इख्तिताम पजीर है कि पता ही नहीं चला कि कब और कौन सा आम खाया खाया भी या नहीं, पता नहीं। हालात कुछ ऐसे हो गए कि बेमौसम बारिशों ने आम की फ़सल को तकरीबन ख़त्म ही कर दिया और व्यापारी हज़रात आम को फलने फूलने से पहले मार्केट में ले आए और गरीब अवाम ने खट्टे और कच्चे आम जिन्हें ज़बरदस्ती पकाया गया था खाया और बेमज़ा हुए। आजकल जबकि आम का मौसम इख्तिताम पजीर है, अब यही आम गरीबों की दस्तरस से बाहर है। कुछ लोग बेनिशान आम खाकर अपनी तशनगी बुझाने में आफ़ियत समझ रहे हैं, तो अमीर अफराद आला किस्म और क्वालिटी के अज़ीज़ तरीन फलों को तलाश कर रहे हैं। ऐसे में हमारे नुमाइंदे ने एक ऐसे आम को ढूंढ निकाला जिसका नाम है मियाज़की, जो दुनिया के महंगे तरीन आमों में से एक है, जिसकी पैदावार जापान में होती है और इस आम ने दुनिया का सबसे महंगा फल होने का एज़ाज़ हासिल कर लिया है, जिसकी पैदावार चंद मखसूस ममालिक में होती है। इस आम की शक्ल और रंग सेब की तरह होती है, जिसका वज़न तकरीबन 350 ग्राम होता है, जो एंटी ऑक्सीडेंट्स, बेटा कैरोटीन और फोलिक एसिड से भरपूर होता है। इस आम को अप्रैल और अगस्त के दरमियानी दिनों में हम खा सकते हैं। अब अगर आप इस आम की कीमत जानेंगे तो शशदर रह जाएंगे। मियाज़की आम की बैनुल अक़वामी मार्केट में कीमत 2,70,000 रुपये फ़ी किलोग्राम है। यानी अगर आपको मियाज़की आम खाना है तो 2,70,000 रुपये खर्च करने होंगे सिर्फ़ और सिर्फ एक किलो आम के लिए। अब इसकी काश्त मगरबी बंगाल के अलावा मध्य प्रदेश में की जाने लगी है। अगर ये आम आपकी पहुंच से बाहर है तो आप संगारेड्डी के बाग में होने वाले आम खाइए, जहां हम आपको इतवार के दिन ले चलेंगे और दिखाएंगे कि किस तरह आमों ने तरक्की करते हुए अपनी कीमत को आसमानी वुसअतों तक पहुंचा दिया है। इसीलिए कहते हैं कि ये शीरीं फल बनी नौ इंसान के लिए कुदरत का आला तरीन तोहफ़ा है। आप इस फल को ज़रूर खाएं और अपने अहबाब को भी खिलाएं और ये शेर गुनगुनाएं कि आम तेरी ये खुश नसीबी है, आम तेरी ये खुश नसीबी है, वरना लंगड़ों पे कौन मरता है।